नमस्कार दोस्तों, डेटा स्ट्रक्चर ये video सीरीज में आज हम डिस्कस करने वाले हैं अपने next sorting technique that is radix sort. मेरा नाम है आंचल और आप देख रहे हैं the Insight Coders। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि radix sort क्या होता है। तो radix sort हमारे पास one of the simplest sorting technique है और जब आप ये example सॉल्व कर लोगे तो आप ये खुद से कहोगे ये तो और सब sorting technique से काफी डिफरेंट और काफी अलग था। इसका कॉन्सेप्ट क्या होता है कि ये सॉर्ट करता है एलिमेंट्स को by first grouping the individual digits of the same place value. इसका मतलब क्या होगा वो हम अपने example में समझेंगे। इसके बिहाफ पर वो हमारे जो गिवन एलिमेंट्स होता है उसको इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करता है। तो नेक्स्ट पॉइंट ये है कि एक बहुत ज्यादा क्लेवर sorting technique है जो कंपेयर करता है डिजिट्स को और उसी के बिहाफ पर उसको सॉर्ट करता हुआ चलता रहता है। तो देखते हैं इसका एक सूडो कोड की एक्चुअल में ये किस तरह से काम करता है। तो से मेरे पास ये कुछ टेन एलिमेंट्स गिवन है, मुझे क्या करना है, इन एलिमेंट्स को सॉर्ट कराना है इन the increasing order. तो मेरे को सबसे फर्स्ट काम करना है कि मुझे ग्रेटेस्ट एलिमेंट को फाइंड करना है। आप देख सकते हैं हमारे पास ग्रेटेस्ट एलिमेंट है नाइन एटी वन। सेकेंड काम मुझे क्या करना है कि मुझे फाइंड करना है कि उसमें कितने नंबर ऑफ डिजिट्स हैं। तो जो ग्रेटेस्ट एलिमेंट है उसमें नंबर ऑफ डिजिट्स हैं three, that is nine, eight and one. Third काम हमारे पास ये है कि हमें पासेस चलाने हैं। ये तो हम हर sorting technique में चलाते थे, लेकिन चलाने कहाँ तक है, जितने हमारे नंबर ऑफ डिजिट्स हैं हमारे ग्रेटेस्ट एलिमेंट में उतने हमें पासेस चलाने होते हैं। अब उसके बाद पॉइंट है कि अगर नंबर ऑफ डिजिट्स किसी भी नंबर का उतने नहीं है जो हमारे ग्रेटेस्ट नंबर के हैं नंबर ऑफ डिजिट्स हैं, तो हमें आगे जीरो अपेंड कराना होता है। इसका मतलब भी हम आइए अपने example में ही समझेंगे। तो आइए देखते हैं इसका एक example जहां पर मेरे पास कुछ एलिमेंट्स हैं जो हमने पहले एलिमेंट्स दिए थे उसी को हमने वर्टिकली यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया है। हमें क्या करना होता था, सबसे पहले फाइंड करते थे अपने ग्रेटेस्ट एलिमेंट that is nine eighty one. इसके नंबर ऑफ डिजिट्स निकालते थे that is three. तो हमें क्या करना है कि जितने भी एलिमेंट्स हैं इस लिस्ट में उन सबको एक थ्री डिजिट नंबर बनाना है। अगर कोई थ्री डिजिट नंबर नहीं है तो उसके आगे अपने जीरोस लगाओ। लेफ्ट में जीरोस लगाने से कुछ फर्क नहीं पड़ता, हम लगा सकते हैं और उसको एक थ्री डिजिट नंबर बनाओ। जैसे आप देख सकते हो इसमें एक जीरो को ऐड करने की रिक्वायरमेंट थी, जैसे ही हमने ऐड करा तो हमारे पास ये लिस्ट बन गई। अगर कोई भी और भी कोई ऐसा एलिमेंट होता है कि जिसमें नंबर ऑफ डिजिट्स कम होते थ्री थे तो हम उनमें भी उतने नंबर ऑफ जीरोस को अपेंड कराते, so as to make all the elements of number of digits equals to three.
अब बात आती है हमारे पासेस की, तो हमें पास कितने चलाने हैं, जितने हमारे नंबर ऑफ डिजिट्स हैं मैक्सिमम नंबर में, तो वो कितने थे? Three. That means we have to go for three passes. तो अब सबसे पहले हमें चलाना है फर्स्ट पास। तो फर्स्ट पास के लिए हमें एक्चुअली क्या करना होता है कि जो हमारी प्लेस वैल्यूज, प्लेस वैल्यूज क्या होती है, unit digit, then tenth digit, then hundred digit. तो जो ये होते हैं इसको हम बोलते हैं अपने प्लेस वैल्यू। तो जैसे ही हम फर्स्ट पास चलाएंगे तो हम क्या करने वाले हैं, जो हमारे यूनिट डिजिट एलिमेंट्स हैं हम उनको सॉर्ट करते हुए चलेंगे। तो ये हमारे पास वन की एक्चुअल इनपुट थी और आइए देखते हैं कि पास वन की आउटपुट क्या होने वाली है। आपको बस एक चीज ध्यान रखना है कि हमें सॉर्ट करना है on the behalf of only unit place digits. तो जो यूनिट डिजिट पे हमारे पास जो नंबर है उसके बिहाफ पर सॉर्ट करना है। लेकिन जब हम सॉर्ट करके अपनी नेक्स्ट लिस्ट बनाएंगे तो हमें कंप्लीट एलिमेंट को, कंप्लीट नंबर को वहां पर शिफ्ट कराना है। आइए देखते हैं कि इसका क्या मतलब है। अब आप देख सकते हैं कि यूनिट डिजिट में सबसे स्मॉलेस्ट डिजिट क्या है, जीरो। दैट मीन्स सबसे पहले मेरे पास एलिमेंट क्या आ चुका है, सिक्स हंड्रेड। फिर हमारे पास डिजिट है वन, that is nine eighty one, हमने सेकेंड प्लेस पर इंसर्ट करा दिया। Then to मतलब जीरो वन टू हमारे पास आ गया है यहाँ पर। फिर आ गया है वन ट्वेंटी थ्री, फिर हमारे पास आ गया है टू थर्टी फोर, फिर हमारे पास आ गया है थ्री फोर्टी फाइव, फिर उसके बाद six that is four fifty six, seven हमारे पास आया है फाइव सिक्सटी सेवन, फिर हमारे पास आया है eight that is eight seventy eight, फिर हमारे पास आया है seven eighty nine that is last digit. तो हमारे पास इस तरह से हमारे सारे नंबर्स अब सॉर्ट हो चुके हैं as per our unit place digits. अब होता क्या है, अब हमें चलाना है सेकंड पास, और जैसे ही हम सेकंड पास चलाने वाले हैं तो हम कंसीडर करेंगे अपनी second place values, that is जो हमारी टेंथ प्लेस वैल्यू है, अब हम उनको कंसीडर करेंगे। हम यही सेम काम कराएंगे जब हम चलाएंगे अपने सेकंड पास, बट अब हमें चेक किसके बिहाफ पर करना है, टेंथ प्लेस वैल्यू के बिहाफ पर। अब बस क्या करना है, हमें पास टू चलाना है। आपको एक चीज ध्यान रखनी है, पास टू में इनपुट हमारी वो होगी जो हमारी आउटपुट आई थी पास वन की, और जो इसकी आउटपुट होगी वो हमारे नेक्स्ट पास की इनपुट होगी। आपको ये हमेशा ध्यान रखना है, अदरवाइज आपका आंसर गलत होगा। अब आप देख सकते हैं स्मॉलेस्ट हमारे पास डिजिट क्या है, that is zero, that means we have to place six hundred on the top. फिर उसके बाद हमारे पास आएगा वन, तो जीरो वन टू हमने प्लेस कर दिया है सेकंड नंबर पर, then वन ट्वेंटी थ्री, फिर थ्री जो है हमारा टू थर्टी फोर में, then three forty four, then three forty five followed by four fifty six, five sixty seven, फिर आएगा हमारे पास एट सेवेंटी एट, फिर अब आते हैं हमारे पास एट। और आप देख सकते हैं कि जब हमें एट वाले प्लेस करने हैं तो मेरे पास तो दो डिजिट्स हैं। अब पहले मैं किसको प्लेस करूं, तो आपको क्या करना है, आपको मूव करना है फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के बेसिस पे। तो सबसे ऊपर हमारे पास क्या है, नाइन एटी वन, तो पहले हमने प्लेस करा है नाइन एटी वन और फिर हम प्लेस करेंगे अपना last number that is seven eighty nine.
अब हमने क्या करा था, सबसे पहले उसमें जीरो अपेंड करी, जो हमारे इनपुट थी उसको पास वन चलाया तो हमारे पास कुछ एक आउटपुट आई। जो आउटपुट आई थी वो हमने इनपुट कंसीडर करी थी पास टू की और उसको सॉल्व करा तो हमारे पास एक और कुछ आउटपुट आई। अब जो हमारे पास ये आउटपुट आई है इसको हम सॉल्व करेंगे हंड्रेड प्लेस वैल्यू के बिहाफ पर और उसको जो आउटपुट आएगी वो हमारे पास फाइनल सॉल्यूशंस आएँगे, क्योंकि हमने क्या देखा था कितने नंबर ऑफ पासेस होते थे जितने हमारे पास मैक्सिमम डिजिट्स हैं। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ डिजिट्स कितने थे, थ्री। ऑलराइट, तो अब हमें सेम काम करना है हंड्रेड प्लेस डिजिट के अकॉर्डिंग। तो जैसे हम वो करेंगे तो हमारे पास एक सॉर्टेड लिस्ट आ जाएगी जो आप इस तरह से देख भी सकते हैं। तो ये हमारे पास एक फाइनल सोल्यूशन आने वाला है, लेकिन ये तो हमने सिंपल कर दिया पेन पेपर लेकर, लेकिन कंप्यूटर को तो हम इस तरह से नहीं करा सकते, तो उसके लिए हमें algorithm डिजाइन करना पड़ेगा। तो आइए एक example देखते हैं अपने algorithm के बिहाफ पर कि किस तरह का इसका algorithm हम चलाने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है, जो नंबर्स थे वो सारे नंबर यहाँ पर प्लेस करने हैं और जिस नंबर के आगे जीरो नहीं है उनके आगे आपको जीरो खुद से अपेंड करना है। फिर हम क्या करते थे, क्योंकि पास वन है that means जो हमारा यूनिट डिजिट होता था उसकी प्लेस वैल्यू के बिहाफ पर हम इसको सॉर्ट करते थे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जीरो से लेकर नाइन तक बॉक्सेस बनाए हैं, इनको हम बोलते हैं बकेट्स। तो हमें कितने बकेट्स बनाने हैं, जितने मेरे पास डिजिट्स हैं। एक्चुअल में वैल्यूज कहाँ से कहाँ तक है, जीरो से लेकर नाइन तक, इसलिए मैंने जीरो से लेकर नाइन तक बकेट्स बना ली हैं। अगर यही कुछ अल्फाबेट्स होते तो हम यहाँ पर 26 बकेट्स बनाते ए से लेकर जेड तक, और कुछ अगर ये ऑक्टल नंबर्स होते तो हम जीरो से लेकर सेवन तक बनाते। मतलब हम अकॉर्डिंगली मूव करेंगे जितना हमारे यहाँ पर डिजिट्स आएँगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे स्मॉलेस्ट क्या है 600, तो हमने उसको सिंपली प्लेस करा दिया अपने फर्स्ट बकेट में जो है हमारे जीरोथ बकेट। फिर हमने क्या करा, वन वाला चेक करा, दैट इज 981, उसको वन बकेट में हमने डाल दिया। फिर हमारे पास प्लेस वैल्यू थी टू, तो वो हमने डाल दिया है टू बकेट में। सिमिलरली 123 हमने डाल दिया थ्री बकेट में, क्योंकि हमेशा हमें क्या चेक करना है, हमारा यूनिट प्लेस। फिर उसके बाद हम देख सकते हैं कि हमारे पास क्या है 234 जो है फोर बकेट में, फिर 345 फिफ्थ बकेट में, फिर उसके बाद 456 followed by 567 followed by 878 and 789। अब हमने अपने बकेट्स में तो फिल कर लिया, अब इसको एक डिजायर्ड आउटपुट में भी तो लेकर आना है। तो आपको क्या करना है, सिंपली ट्रेवर्स करते चलना है जीरोथ बकेट से लेकर नाइन्थ बकेट तक। मतलब सबसे पहले हमने प्लेस करा 600, फिर उसके बाद 981, then 012, then 123, 234, 345, 456, 567, 878 and 789। मतलब लेफ्ट से राइट तक चलना है और एक एक करके उसको आउटपुट स्क्रीन में ले आना है। अब जो ये हमारे फर्स्ट पास की आउटपुट आई है, actually this is the input of our second pass. मतलब जो आउटपुट आई थी अब मैंने उसको वर्टिकली लिख लिया है। अगर आपने ये प्रीवियस आउटपुट ना लिखकर सबसे पहले वाली अगर टर्म्स में लिख लिया होता तो आपका आंसर गलत आएगा। आपको हमेशा जो लास्ट आउटपुट आई है उसी को एज एन इनपुट कंसीडर करना है। अब क्योंकि पास टू है, मतलब हमें जो हमारा टेंथ प्लेस है हमें उसको चलाना है। तो सबसे पहले क्या होगा, जो 600 है दैट is उसमें जीरो आ रहा है तो जीरो बकेट में, एट आ रहा है दैट मीन्स एट बकेट में, यहाँ पर वन आ रहा है तो वन बकेट में। सिमिलरली हमने सारे यहाँ पर प्लेस करते गए जिस बकेट में हमारा टेंथ जो प्लेस वैल्यू है वो एग्जिस्ट करती है। अब हमें क्या करना है, लेफ्ट से राइट तक चलाना है जीरो से लेकर नाइन तक, और इनको अपने आउटपुट स्क्रीन में प्लेस कराते जाना है। That is 600, then 12, then 123, 234, 345, 456, 567, 878। तो सेवेंथ बकेट तक तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आई, लेकिन अब बात आती है एट्थ बकेट की। यहाँ तो एक ही बकेट में हमारे पास टू वैल्यूज हैं। तो हमने क्या देखा था, जब हमारे पास एक ही बकेट में दो वैल्यूज आती हैं तो हम फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व चलाते हैं। तो जो सबसे ऊपर है उसको सबसे पहले प्लेस करना है, मतलब 981 पहले प्लेस होगा, फिर हमारा 789 प्लेस होगा। अब जो मेरे पास ये आउटपुट आई है, this will be the input of third pass. Third pass किस तरह से चलेगा, सेम काम करना है हमें, लेकिन किसके लिए करना है, हंड्रेड प्लेस वैल्यू के लिए। तो जो जीरो वाली है वो जीरो में डाला, सिक्स सिक्स में डाला, वन वन में डाला, टू टू में डाला, थ्री थ्री में डाला, फोर फोर में डाला, और इस तरह से हमें सारे बकेट्स में अकॉर्डिंगली डालते चलना है। कब तक चलना है, कितने पासेस चलाने होते थे, जितने जो हमारा ग्रेटेस्ट नंबर है उसके नंबर ऑफ डिजिट्स है उतने हमें पास चलाने हैं और एक एक करके सारी प्लेस वैल्यूज को सॉर्ट करते चलना है। तो अब फाइनल हमारा क्या होगा, लेफ्ट से राइट तक ट्रेवर्स करेंगे, इसको अपने आउटपुट में डाल देंगे। तो सबसे स्मॉल है 12, then 123, followed by 234, followed by 345, followed by 456, followed by 567, followed by 600, then 789, 878 and finally the greatest one that is 981. तो ये हमारे पास फाइनल सॉर्टेड एक एरे आया है जो हमने इनपुट दी थी उसके कॉरेस्पॉन्डिंग। तो ये कुछ इसका algorithm है। बच्चे कहते हैं कि इसका algorithm हमें नहीं मिलता, तो मैंने एक बार आपको दिखा दिया है कि जो हमने सूडो कोड में लिखा था वही हमारा एक्चुअल में यहाँ पर algorithm होने वाला है। अकॉर्डिंगली हम अपने बकेट्स में उसको प्लेस करते जाएंगे। अब इंपॉर्टेंट पार्ट आता है दैट इज इट्स complexity. तो इसकी complexity होती है O of M into N. M कितना है, नंबर ऑफ डिजिट्स, मतलब मेरे कितने पासेस चल रहे थे। तो नंबर ऑफ डिजिट्स किसके काउंट करते हैं, जो हमारा लॉन्गेस्ट नंबर आने वाला है। और एन क्या है हमारे पास यहाँ पर कीज। तो मतलब हमारे पास यहाँ पर कुल मिलाकर इतने, जैसे हम देख सकते हैं कि हमारे पास टेन नंबर है मतलब जिनको हमें सॉर्ट करना था, और हमारे पास थ्री पास है मतलब थ्री इंटू टेन मतलब हमने यहाँ पर थर्टी कंपैरिजन्स करे हैं। तो इसके complexity में हमने थर्टी ऑपरेशंस परफॉर्म करे हैं। इस तरह से ये था हमारा radix sort. I hope आपको ये video lecture पसंद आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट या सजेशन है तो आप comment box में ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपने वीडियो को अब तक लाइक या शेयर नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। And please subscribe my channel and press the bell icons for latest updates. शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू.